Welcome CLASS-10 ARITHMETIC PROGRESSION. अभी है लेक्चर एट, लेक्चर एट एपी का, ठीक है। एस एन का फॉर्मूला है N by two, two A plus N minus one into D, और क्या है N by two A plus L. ये दो फार्मूलाज हैं, एक से दूसरा डेवलप हुआ है। और हम क्वेश्चन करेंगे फर्स्ट लेक्चर एट का, पहले वाले की तरह ही है, कुछ नई चीज़ नहीं आई है अभी भी। इफ द सम, अब थोड़ा सा चेंज होगा, if the sum of N terms, if the sum of N terms of an AP is three N square minus two N, ऐसे दिया हो, मैंने बताया था ना कि एस एन का फॉर्मूला भी आपको आएगा, ठीक है। फाइंड एपी, अब क्या करना है, फाइंड एपी, एपी फाइंड करनी है, it's and its N term T N B. अगर एपी फाइंड हो जाएगी तो टी एन तो सब निकाल लेंगे ना, बात तो एपी की है, तो कोई बात नहीं। तो इसके लिए एस एन क्या आएगा, three N square minus two N, ठीक है। इसमें एक ये मैं सोल्यूशन शुरू कर दिया यहाँ से। अगर एस वन करेंगे तो टर्म तो एक ही है ना, उसका सम करो, वैसे मैं एक टर्म लिख देता हूँ टू, तो ये टी वन भी है, ये एस वन भी है, यही है, बिकॉज इसका सम करेंगे तो भी टू रहेगा, टर्म भी टू ही है, बिकॉज दो टर्म्स होंगी तो सम करने से कोई बढ़ेगा या कम होगा, कुछ ना कुछ होगा ना उसको। टर्म ही एक है तो सम भी वही है, तो टर्म भी वही है। इसका मतलब S one is equal to T one ही होती है, ठीक है ना। तो एस वन निकालने या टी वन निकालने के लिए क्या करेंगे, थ्री ऐसे लिख देंगे, ठीक है। एन की वैल्यू वन फिल कर दी, थ्री माइनस टू वन हो गया, ठीक है, कैलकुलेशन ही है ये तो। तो एस वन और T one is equal to one हो गया, जिसका मतलब ए की वैल्यू हमारे पास आ गई, ए हमारे पास क्या आ गई, वन। तो अब डी पता चल जाए कहीं से तो फिर तो कोई मुश्किल है ही नहीं, ठीक है, तो कोई बात नहीं। तो पहले हम एस टू निकालेंगे। अब एस टू निकालने के लिए हम एन की वैल्यू टू रखेंगे, किसमें, वो क्या है, three two square minus two into two, three into four minus four, twelve minus four is equal to eight. तो एस टू की वैल्यू हमारे पास एट आ गई। सिमिलरली हम एस थ्री भी निकालेंगे, ठीक है, आपके लिए, मैं अपने लिए कुछ नहीं कर रहा हूँ। थ्री, थ्री स्क्वेयर टू थ्री, ठीक है, बस एन की वैल्यू ही चेंज करनी है और कुछ भी नहीं करना है। तो ये क्या है, थ्री थ्री दा नाइन, बेटे थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, नाइन थ्री दा twenty seven, minus three to the six, twenty seven ये आ गया ट्वेंटी वन। अब यहाँ तक तो हमने निकाल दिया, ए वन हमारे पास आ गई, ठीक है। अब ए वन निकाली थी हमने, ए वन तो एस वन ही होती है, ठीक है, उसको ही बोलते हैं, वो आई थी हमारे पास वन। तो ए टू निकालनी है, मैंने बोला था ना ए टू निकल आए कहीं से तो फिर बन गई ए पी। ए टू क्या होती है, S two minus S one, S two minus S one. मैं बोला था ना जब फॉर्मूला आया था वो क्या था कि टी एन या ए एन निकालने के लिए S N minus S N minus one, ये वाला फॉर्मूला आया था। यहाँ पे एस ए टू निकालना है, ए टू का मतलब हो गया S two minus S two minus one, तो क्या हो गया S two minus S one, ठीक है। तो ये थ्री निकालना हो तो S three minus S two होगा, फोर निकालना हो तो S four minus S three होगा, ठीक है। जो भी टर्म निकालनी है वो वाला सम और पीछे वाला टर्म तक का सम उनको सब्ट्रैक्ट करना है तो आ जाता है सब कुछ। एस टू, एस टू पता नहीं अब कितना है, एस टू कितना निकाला था हमने एट, और एस वन हमने हमारे पास वन ही था, एट माइनस वन, तो ये क्या आएगी eight minus one is equal to seven. तो पहली हमारे पास टर्म है ए, हमारे पास डी निकालना है, डी क्या आएगा सेवन माइनस वन, ठीक है, दोनों टर्म्स का सिक्स आ गया डी, ठीक है, तो डी आ गया सिक्स। तो अब ए पी निकालनी है ना, A, A plus D, A plus two D, ऐसे ही होगी ना। ए की value one, one plus six seven, seven plus six thirteen, thirteen plus six nineteen, तो ये हो गई A P, this is an A P. तो अब हम इन्होंने क्या बोला था, अब एंथ टर्म निकालनी है, टी एन क्या होगी A plus N minus one into D, तो ये एंथ टर्म का फॉर्मूला ये भी लगा दीजिए। ए क्या है वन, एन एन ही है, एन तो हमें पता ही नहीं है, ये ट्वेंटी थर्टी फोर्टी कहता तो निकाल देते भाई, इन्होंने एन ही बोल दिया सीधा, तो एन का एन ही रहेगा। और डी की वैल्यू हमने अभी निकाली थी वो आई थी सिक्स, तो ये आएगी one plus six N minus six, ठीक है, तो ये आएगी सिक्स एन माइनस फाइव। तो ये हमारे पास टी एन का फॉर्मूले के हिसाब से ये वाली वैल्यू बन गई, तो ये हमारा आसान काम हो गया, तो ये हमने कर दिया, ठीक है। तो और कोई फार्मूला आपको वैसे भी है मगर कोई मेरे ख्याल से नीड नहीं है, समझ आना चाहिए, बात समझने की है, ठीक है। दो दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। इसके लिए ये नहीं कि यही फार्मूला है या जनरल से फॉर्म सम है, कोई भी आप कैसे भी कीजिए, बस एपी बननी चाहिए। The first and last term, जो जी ये कह रहा है कि the first and last term, first का मतलब ए एट है दिया हुआ, the first and last term of an AP is eight and three hundred forty one respectively. L कितनी है three hundred forty one. If the common difference d is equal to nine, and how many terms are there पहले तो कह रहा है कि टी एन निकालिए कितनी है, निकाल देंगे जी। And what is their sum, तो साथ में कह रहा है कि एस एन भी निकालिए, निकाल देंगे सब। एस एन तो बड़ा आसान है, एस एन ही पहले निकाल देते हैं, तो नहीं एस एन क्यों निकालेंगे, पहले टी एन निकालेंगे, पहले नंबर ऑफ टर्म्स निकल जाए, एन निकल जाए, फिर एस एन निकलेगा, पहले निकल नहीं सकता है। टी एन का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D, तो टी एन को हम एल भी बोलते हैं ना कभी कभी, तो वो सेम ही हुआ। ये थ्री फोर्टी वन, ए की वैल्यू क्या है हमारे पास अभी, ए है हमारे पास एट, एन पता ही नहीं है हमें कितना है, एन तो निकालना है, डी क्या है नाइन, ठीक है। ये सब वैल्यू दे के रखता है, ऐसे नहीं कुछ भी छिपाता नहीं है हमसे। माइनस एट, ठीक है, अगर आप एट इधर रखना चाहते हो तो छोड़ो, एट इधर ही रहने देते हैं, ये वाला एट मैंने इधर ही रहने दिया, क्यों, वन सब्ट्रैक्ट करना आसान है आपके लिए, कहो तो कुछ भी कर सकते हो, एट भी मुश्किल नहीं था, तो ये तो माइनस ये प्लस वन हो गया इधर आके, minus plus nine N, three forty two over nine, ये एन की वैल्यू जो भी मेरे प्यार, ख्याल से जो भी बन जाए वो आपने डिवाइड करके निकाल लेनी है, ठीक है। एन की वैल्यू हमारे पास थर्टी एट बनेगी डिवाइड करने। अब एस एन, एस एन क्या है, एस एन क्या है, N by two A plus L. L का क्यों फार्मूला लगाया, वैसे तो डी भी है हमारे पास, एन भी है, सब कुछ है, एल वाला आसान है ना, एल दो ही टर्म्स का ऐड करना है बस, दैट्स ऑल। थर्टी एट ओवर टू लिखेंगे, ए हमें पता नहीं कितना है, एल भी पता नहीं कितना है, ऊपर लिखा था। ए है हमारे पास एट एंड एल है three forty one, eight plus three forty one, ठीक है, थर्टी एट नाइनटीन होगा तो थ्री फोर्टी नाइन हो जाएगा। मेरे को इसका मल्टीप्लाई करनी नहीं आती भाई, मैं कैलकुलेटर की हेल्प से कर रहा हूँ, अगर मैं ऐसे करूँगा ना तो थोड़ा सा टाइम कंज्यूम होगा, वो आप कर सकते हो, ठीक है, आप बच्चे नहीं हो, आप नाइन्थ क्लास स्टैंडर्ड के हो, तो इसलिए आप कर सकते हो। एस एन की जगह मैं एस थर्टी एट लिख दूँ, क्योंकि एन की वैल्यू थर्टी एट फिल की ना, इसलिए मैंने को ये थर्टी एट लिखना चाहिए, तो नहीं लिखूंगा तो गड़बड़ हो जाएगी ना, कोई भी आपका मार्क्स डिटेक्ट कर सकता है, काट सकता है, ये आप किसी को बोल नहीं सकते हो कि क्यों काटा है। क्यों काटे का रीज़न क्या है कि आपने थर्टी एट नहीं लिखा था यहाँ पे, ठीक है, वो छोटी छोटी बातें होती हैं, इनमें नंबर आपके कट सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। If the first term of an AP, लो जी फर्स्ट टर्म ए है five and the last term is L is forty five and their sum S N, मैं एन लिख लेता हूँ, इज फोर हंड्रेड, पता नहीं एन कितनी, find the number of terms, N find करनी है, एंड कॉमन डिफरेंस डी भी फाइंड करना है, ठीक है जी, सब कुछ कर देंगे तो कोई बात नहीं। एस एन का फॉर्मूला होता है हमारे पास N by two ए प्लस एल, ठीक है। एस एन क्या है 400, एन पता ही नहीं है क्या है, ए क्या है 5, ये क्या है 50, 45, सॉरी 45, ठीक है जी। तो ये 50 हो गया, उधर जाके डिवाइड होगा, एन बाई टू, ये वाला ऐसे ही रह गया, इंटू फिफ्टी हो गया, ये 400 में आप इधर रख लीजिए उधर रख लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये 25 हो जाएगा, तो एन की वैल्यू आएगी 40, 400 अपॉन 25, ठीक है। तो ये आप कैसे भी इसको कटिंग कर दीजिए, इसकी हो जाएगी तो अच्छी बात है, नहीं होगी तो आप ऐसे लॉन्ग डिवीज़न से कर सकते हो। फाइव फाइव द ट्वेंटी फाइव, एट एट्टी, तो ये हमारे पास टोटल मिला के आ गया हमारे पास 16, ठीक है। एन की वैल्यू क्या आ गई 16, एन क्या आ गया हमारे पास 16। पहली बात तो हमने निकाल दी। अब टी एन का फार्मूला लगेगा A plus N minus one into D, तो यहाँ से हमने डी निकालना है। टी एन को एल भी बोलते हैं, एल कितना दिया था हमें 45, एल क्या दिया था 45, एन टी एन एक ही बात होती है। ए हमें दिया हुआ है 5, ए दिया हुआ है 5, एन 16 अभी निकाला है तो डी हमने अब निकाल देना है, ठीक है। तो ये 45 माइनस फाइव हो जाएगा, प्लस वाला इधर जाके माइनस, और ये हो गया 15 डी, तो ये आ गया हमारे पास 40, 15 डी, तो डी की वैल्यू क्या आ गई 40 अपॉन 15, ठीक है, 5 3 8, तो ये आ गया एट अपॉन थ्री। तो एट अपॉन थ्री को आप पॉइंट्स में लिखना चाहो, कैसे भी करना चाहो तो कर सकते हो, मेरे को कोई इतराज़ नहीं, मैं तो एट अपॉन थ्री पे ही फिनिश कर दूंगा, बिकॉज ये नहीं मैं चाहता हूँ कि पॉइंट्स लिखने में कोई कैलकुलेशन में गलती हो जाए, कोई नंबर नहीं मिलेगा, गलती हो जाए कट सकते हैं, ठीक है। ये आप याद रखना कि आप ज़्यादा करोगे ना तो चलो खैर आपके इजाफा तो होगा ब्रेन में, मगर मार्क्स भी कट सकते हैं, इसलिए उतना ही करो जितना आपको बोला गया हो। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारे पास, ये थोड़ा देखना आप। इफ एन ए पी, मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, if an A P S five S seven one sixty seven, ये दिया हुआ एक, and S ten two thirty five, find A P. बड़ी बात यह है कि ए पी फाइंड करनी है, बाकी तो जो भी कुछ बोला हो कर देंगे, ठीक है। तो Where S N denotes the sum of the n terms, वो तो पता ही है हमें, एस एन तो इसी को डिनोट करता है, ठीक है। तो सम है ये, एस का मतलब सम है उन्होंने लिखा, ए पी हमने फाइंड करनी है। चलो ठीक हो गया काम। तो यहाँ पे इसका फार्मूला लगेगा सोल्यूशन में, तो हमें तो कुछ नहीं है, फार्मूला जो भी है एस फाइव का, एस फाइव क्या आएगा, N by two, N means five upon two, two A plus five minus one four D, यही होगा ना। आगे क्या, plus seven upon two, two A six D, one sixty, one sixty seven है, हाँ वन सिक्सटी सेवन, ठीक है। तो आगे नीचे वाला दूसरा क्या, पहले इसे ही सॉल्व कर लेते हैं, फिर आगे वाले भी बाद में चलेंगे, टेंथ वाला बाद में देखते हैं, इसको ही करते हैं पहले। तो ये आएगा फाइव, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव ए ही रह जाएगा। अब आगे five by two, five two the ten D, इसको करेंगे टू के साथ टू कैंसिल होगा, seven plus seven A twenty one D. आप कैलकुलेशन तो आपको मेरे ख्याल से आती होगी ना, इसको मल्टीप्लाई कर मैं कर देता हूँ एक बार थोड़ा सा आपके लिए। ये सेवन बाई टू को बेटे सिक्स से मल्टी, ऐसे seven by two multiply six D करेंगे ना, तो ये आपका three, three seven the twenty one D ऐसे आता है, सबका ऐसे ही आएगा, ठीक है। एक एक को मल्टीप्लाई करना है वन बाय वन, ऐसे नहीं है कि इसको टू के, इस टू को इस टू से कट गया तो ख़त्म हो गया, बात नहीं। इस टू ये वाला इसके साथ है, आगे फिर सेवन बाई टू से मल्टीप्लाई होगा, ये पहला भी इसके साथ दूसरा भी, फाइव बाई टू ही दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा, ये नहीं कि टू के साथ टू ये कट के ये खत्म हो जाएगा, ये खत्म नहीं होगा कभी, बिकॉज ये अलग टर्म है, इसके लिए five by two already bracket के बाहर पड़ा है, दोनों के साथ फाइव बाई टू मल्टीप्लाई होगा, ये बात आपने याद रखनी है। Seven plus five twelve A thirty one D one sixty seven, ये नंबर वन इक्वेशन हो गई हमारी अब, ठीक है। अब टेन के लिए हम क्या करेंगे, जो एस टेन दिया हुआ है ना, एस टेन भी एक दिया हुआ ना, S ten is equal to two thirty five, यहाँ पे टू थर्टी फाइव तो लिख देता हूँ मैं यहाँ पहले टू थर्टी फाइव, ठीक है। तो इसका भी वही फॉर्मूला तो वही है, ten upon two, two A N minus one nine D, ठीक है। तो ये भी हमारा हो गया, इसको मैं इधर ले जाता हूँ, two A nine D is equal to two thirty five multiply two over ten, ठीक है। ये मैंने ऐसे बना दिया, इसको इधर ले गया मैं, ठीक है। तो अगर अच्छा लगा हो तो ठीक है, नहीं लगा हो तो क्या कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये तो मेरे को मजबूरी थी ये लेके जाना है उधर, कटिंग भी हो सकती थी यार, क्यों कर रहे हैं ऐसे परेशान बच्चों को। ये कटिंग, कटिंग हो गई, चलो कटिंग हो सकती थी, मैंने देखा नहीं। तो फाइव टू द टेन, यहाँ पे बनेगा ten A forty five D is equal to two thirty five. ये नंबर टू इक्वेशन हो गया। वन एंड टू दोनों ही इक्वेशन हमारे पास बनी हुई है, तो या इस दोनों को एक दूसरे के नीचे लिख के अब सब्ट्रैक्ट करने वाला प्रोसेस आपको पता है, जैसे आपने लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल किया होगा उसमें ये सेम ही काम होता है, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करना या कैसे भी आप इनको सॉल्व करते हो तो वो सेम ही प्रोसेस है, तो कैसे भी आप करें इसे सॉल्व करना है। Thirty one A and D हमने निकालना है। Thirty one D is equal to one sixty seven, one sixty seven, ठीक है। इन दोनों को हमने सॉल्व करना है, तो सॉल्व करने के लिए आप चाहो तो इन सब में से फाइव कॉमन निकल सकता है, तो निकाल लीजिए। इसमें से कुछ नहीं निकलता, थर्टी वन प्राइम नंबर होता है, इसमें से कुछ नहीं निकलेगा। अगर इसको मैं सॉल्व करना चाहूँ तो मैं कर लिखूँगा two A five two the ten nine D, ये हो गया। टू थर्टी फाइव को बेटे फाइव से डिवाइड कर दूंगा, five four the twenty, seven the thirty five, ये फोर्टी सेवन, ऐसे ये एक टर्म बन जाएगी। इन दोनों को आप, ये नंबर वन इक्वेशन, ये टू थी, ये नंबर वन थी, अब ये नंबर टू हो गई, ठीक है। ये वाली को मैंने सॉल्व करके ऐसे लिख दिया। अब दोनों को ऐसे को सॉल्व करना है, ठीक है। इन दोनों को सॉल्व करने के लिए बहुत से रूल्स होते हैं, ठीक है। तो कैसे भी आप चाहिए इसे सॉल्व कीजिए। मैं अगर आपने लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल नहीं किया हुआ है तो फिर आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, तो अगर आपने किया हो तो फिर कोई इतनी मुश्किल बात नहीं है। तो ये ट्वेल्व है, नीचे वाले भी हमने ट्वेल्व ही करना है, नीचे वाले को टू को क्या करना है ट्वेल्व। ये हमारा लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल को एक फॉर्मूला होता है, उसके हिसाब से ये भी दोनों को सेम करना होता है। ये पहले मैंने टेन को इसलिए, अगर ये नहीं आपस में मैच करते तो दोनों का एलसीएम लेके भी हम कर सकते थे। अब तो ये हो सकता है, ये इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करना है नीचे वाली को, ऊपर वाली मैं ऐसे ही लिख रहा हूँ, देखिए ऊपर वाली मैं ऐसे ही लिख रहा हूँ, इसको कुछ नहीं चेंज किया, इसको पूरी टर्म को सिक्स से मल्टीप्लाई करूंगा। Six to the twelve है, fifty four D, six seven six forty two, twenty four plus four twenty eight, ठीक है। इन दोनों को मैंने देखिए, ये मेरे मैंने मैं नहीं कर रहा हूँ, ये फॉर्मूला कहता है कि एक ए एंड डी दोनों में से कॉमन होना चाहिए, मीन सेम होना चाहिए, तो फिर हम सब्ट्रैक्ट करते हैं इनको, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये माइनस वाला बड़ा है, ये माइनस का साइन लगेगा। फाइव में से वन, तो फोर में से वन सॉरी थ्री होता है, फाइव में से थ्री टू होता है, ये ट्वेंटी थ्री डी आएगा। यहाँ पे ट्वेल्व में से सेवन फाइव, सेवन में से सिक्स वन एंड वन, ठीक है जी।
तो ये d की वैल्यू आएगी 115 अपॉन ट्वेंटी थ्री, साथ में माइनस का साइन, ठीक है। तो इसको हम d की वैल्यू निकालेंगे, d की वैल्यू हमारे पास बन जाएगी, इसको सॉल्व करने के बाद minus five, five three the fifteen, five two the ten, eleven, ठीक है। ये d की वैल्यू हमारे पास आ गई माइनस फाइव। अब d की वैल्यू को हम किसी भी इक्वेशन में नंबर वन में सब्स्टिट्यूट कर दीजिए जो आसान बनी थी, जैसे ये नंबर टू है, two A plus nine D is equal to forty seven, two A plus nine D is equal to forty seven, यहाँ पे टू निकालना है, two A plus nine D is equal to forty seven, D की वैल्यू यहाँ पे रख दीजिए two A nine five forty seven, तो two A forty five forty seven, two A forty seven forty five plus के, तो अब क्या बनेगा ये अपने बना देना है। तो two A nine D forty seven D, अब देखिए ये कहाँ से गलती हुई, डी पॉजिटिव रहेगा, ये माइनस दोनों तरफ माइनस आएगी, ये माइनस के साथ माइनस कैंसिल, डी पॉजिटिव रहेगा, यहाँ पे मैं पॉजिटिव कर दिया, डी की वैल्यू पॉजिटिव आएगी। ये देखिए मेरा आंसर नहीं मिल रहा था, मेरे पास आंसर है ऑलरेडी, ठीक है। तो ये यहाँ पे पॉजिटिव आएगी, ये पॉजिटिव आएगी, और ये वाला मैं यहाँ पे कटिंग कर देता हूँ, ये लिखेंगे two A is equal to forty seven minus forty five, तो ये बन जाएगा two A is equal to two, तो ए की वैल्यू आ जाएगी वन। ए हमारे पास वन हो गया एंड डी हमारे पास फाइव हो गया, ठीक है। तो ये हमने निकाल दिया। अब तो हमने क्या निकालना था, हमारे पास क्वेश्चन था find the A P, A P क्या आएगी, ए वन आगे plus five six, six plus five eleven, ऐसे ऐसे ऐसे, बस दिस इज द आंसर, ठीक है। ये ए पी हो गई। बात ये थी, ये शायद आपको थोड़ा मुश्किल लगे कि ये अगर आपने ये नहीं किया हुआ है लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल वाली काम, तो फिर आपको मुश्किल लग सकता है, मगर मैंने इस चैप्टर को बढ़िया आपको करवाया था एक्स वाई निकालने के बाद, तो ये लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल वाला आपको ये आना चाहिए काम, ये अगर ये आ जाएगा तो फिर ये आसान है, ठीक है। ये पीछे वाली सब चीज़ें इसमें आती रहती हैं, ये ऐसे नहीं अलजबरा है ना, ये सारा सेम चलेगा, ठीक है। ये पीछे वाली चीज़ आप स्किप करके आगे आओगे तो मुश्किल आएगी ही आएगी, ठीक है बेटे। Okay, good luck, take care, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।